नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अग्रिमा जादोन और आप देख रहे हैं मिलर टाइम्स आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर हमें एक बार फिर हाजुन है एक और गरम और गंभीर मुद्दे के साथ जिस पर आज हम बात करने जो रहे हैं जो हमारे समाज के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा करता है आपको ये तो मालूम ही होगा कि हाली में उत्राखन में वसीम नाम के एक मुस्लिम युवक की पुलिस कस्टडी में मौत हो गई है इसके बाद अब AIMIM के अध्यक्ष असदुदीन उवैसी ने इस घटना पर कड़ा विरोध जताते हुए एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने वसीम की मौत पर कई सवाल खड़े किये हैं उवैसी ने ट्वीट में लिखा है गौत असकरी के नाम पर उत्राखंट पुलिस ने मुसलिम नौजवान वसीम को पीट पीट कर तालाब में फेक दिया और जूटी कहानी बना दी कि वसीम पुलिस को देख कर तालाब में कून दिया तो फिर वसीम के मूँ और जिसम पर चोट के निशान कैसे आए मीडिया में इसका जिक्र भी नहीं है जो इरान की महिलाओं और बांगलादेश के हिंदूओं पर घंटों बात कर सकते हैं उन्हें वसीम की कोई चिंता नहीं पुलिस कर्मियों पर कतल का मुकदमान लगना चाहिए ये पूरा जो है सदुदीन उवैसी ने ट्वीट किया है और इस ट्वीट के जरीए उवैसी इनकेवल वसीम की मौद पर सवाल उठा रहे हैं ये भी इशारा किया है कि कैसे मीडिया और समाज एक खास समुदाई के प्रतिवदासीन ता भरा रवय आपना रहा है तो आईए इस पूरे मामले को समझने की कोशिश करते हैं इसमें पहला सवार है कि वसीम की मौद कैसे हुई और इसका पूरा मामला क्या है तो देखिए ये घटना उत्राखंट के एक छोटे से गाउं की है जहाँ पर वसीम को पुलिस ने गौत असकरी के शक में हिरासत में लिया था पुलिस का कहना है कि वसीम ने हिरासत से भागने की कोशिश की और भागते भागते क तालाब में कूंद गया जिसके बाद उसकी मौत भी हो गई लेकिन वसीम के परिवार और स्थानिय लोगों का कहना है कि पुलिस ने वसीम को बेरहमी से पीता और उसके बाद तालाब में फिक दिया वसीम के परिवार का आरोप है कि पुलिस ने इस पूरी घटना को एक दुर घटना बताने की कोशिश की और वसीम के खिलाब जूटे आरोप भी लगाए अगर वसीम खुद तालाब में कूंदा होता तो फिर उसके शरीर पर चोट के निशान कैसे आए ये सवाल उठना सोभाविक है अब असादुद दीन ओवैसी ने इस मामले को लेकर पुलिस पर हत्या का मुकदमा दर्ज करने की भी मांग जो है वो उठा दी है उनका कहना है कि ये घटना एक सुन्योजित हत्या है जिसे पुलिस ने गौतसकरी के नाम पर उंजौँद दिया है उन्होंने इस मामले में न्याय की मांग किया और कहा है कि वसीम को इनसाफ मिलना ही चाहिए वैसी का ये भी कहना है कि मीडिया इस मुद्धे को जो है वो नजर अंदाज कर रही है जो लोग इरान की महिलाओं और बंगलादेश के हिंदूओं पर घंटो बात कर सकते हैं वे वसीम की मौत पर चुप्पी साधे हुए वैठे हुए हैं यहाँ पे इनका इशारा जो है बी वाईवार ऐसा देखा गया है कि कुछ खास घटनाओं को प्रमुकता दी जाती है जबकि अन्य को नजर अंदाज कर दिया जाता है वसीम की मौत पर मीडिया में कम कवरेज मिलने का कारण क्या है यह भी हम आपको बताते हैं क्या यह सच में एक सामपरदाइक पक्षपात हो नहीं है कि वे इस मुद्य को प्रमुकता से उठाए इस पूरे मामले में सबसे महतपून बात यह है कि वसीम को इंसाफ मिलना चाहिए अगर वसीम की मौत पुलिस की बरबरता का परिनाम है तो उन पुलिस कर्मियों पर हत्या का मुकदमा दर्ज होना ही चाहिए किसी भी सम केवल एक व्यक्ति की मौत तक सीमित नहीं है यह घटना हमारे समाज में न्याय और समानता की मुद्धों को भी उजागर करती है अगर हम ऐसे मामलों को नजर अंदाज करेंगे तो हमारे समाज में कानून का शासन कैसे बचेगा इस मामले में जो बात और भी चिंता जनक है वो ये है कि वसीम की मौत को लेकर हो रही कानून प्रतिक्रियाओं में देरी क्यों हो रही है पुलिस और प्रिशासन अधिकारियों द्वारा मामले को बार बार टालने की कोशिश की जा रही है वसीन के परिवार ने कई बार शिकायत दर्ज कराई लेकिन अभी तक किसी भी पुलिस कर्मी के खिलाफ कोई भी ठोस कारिवाही नहीं हुई है यह बहुत ही जादा उदाजें तभरा माहौल है इस घटना के बाद कई संगठनों और सामाजिक कारिकरताओं ने भी अवाज उठाई है उन्होंने उत्राखन सरकार और कि इन सरकार से मांग की है कि वसीन की मौत की स्वतंतर जाच जो है वो करवाई जाए और दोश्टियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए इसके अलावाइस घटना ने राश्ट्रिय मानवधिकार आयोग यानी की एनच आरसी का ध्यान भी आकुशित किया है जिसना उत्राखन पुलिस से मामले की विस्तरत रिपोर्ट भी मांगी है हाला कि ये देखना बाकी है कि इस दिशा में क्या ठोस कदम उठाए जाते हैं और क्या वसीम के परिवार को न्याए मिल पाता है ये घटना से वसीम की मौत तक सीमित नहीं है जी हां दोस्तों ये हमारे समाज में मौझूद बड़े मुद्दों का भी प्रतीक है गोत असकरी के नाम पर हो रही हिंसा और मुसल्मानों के खिलाफ बड़ती नफरत को लेकर कई बार सवाल उठे हैं लेकिन हर बार इन सवालों को अंदेखा कर दिया जाता है क्या हमें इस तरह की घटनाओं को केवल खबरों में देखकर भूल जाना चाहिए या फिर हमें एक जुट होकर इस अन्याय के खिलाफ अवाज उठाने चाहिए असदुदी नुवैसी ने जो सवाल खड़े किये हैं वे हमारे समाज की सामूहिक जिम्मिदारी को दर्शाते हैं अब समय आ गया है कि हम सब मिलकर ऐसे मामलों में न्याय की मांग करें और ये सुनिश्चित करें कि किसी भी व्यक्ति के साथ अन्याय ना हो इस मामले से जुड़े कुछ तथ्यों पर गौर किया जाए तो ये सपष्ट होता है कि गौत असकरी के आरोपों के तहत मुसलमानों को अक्सर निशाना बनाया जाता है राश्चिय अपराद रिकॉर्ड ब्यूरो एनसी आरबी के आकडों के अनुसार पिछले कुछ वर्षों में गौत असकरी के नाम पर हिंसा के मामलों में काफी बढ़ोतरी हुई है इनमें से अधिकांच घटनाओं में मुसलिम समुदाय को निशाना बनाया गया है वसीम की मौद भी इसी पैटन का हिस्सा लगती है जहां एक निर्दोश व्यक्ती को आरोपों के आधार पर चांद से मार दिया गया यहने केवल कानूनी प्रक्रिया का उलंगन है बलकि धार में का धार पर भेद भाव का भी सपश्ट उधारन है उन्होंने कहा कि वसीम को बुरी तरह बीटा गया जिसके कारण उसकी मौद हुई जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया साथी पोस्टम रिपोर्ट में भी वसीम के शरीर पर चोटों के निशान मिले हैं जो पुलिस के दावे को जुट लाते हैं ये तक तेज बात की पुष्टी करते हैं कि मामले की निस्पक्ष जाच की सक्त जरूरत है और दोश्यों को कानून के कटगरे में लाया जाना चाहिए वसीम की मौत के बाद देश भर में कई जगए विरोत प्रदशन हुए जिन में नियाय की मांग की गई मुसलिम संगठनों के अलावा कई मानवधिकार संगठनों ने भी इस मामले में सरकार से न्यायक हस्तशेप की मांग की है संयुतिराश्ट्री मानवधिकार शाखा ने भी इस घटना पर जो है वो चिंता व्यक्त की है और कहा है कि भारत को अपने अल्पसंख्या के समुदायों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए ये अल्तराश्ट्रिय स्तर पर भी भारत की जवी को प्रभावित कर सकता है खास कर जब मानवधिकारों के उलंगन के मामलों की बात आती है इन सबी तर्तियों को ध्यान में रखते हुए ये जरूरी हो जाता है कि इस मामली में निस्पक्ष और तेजी से न्याय कारिवाही की जाए तो दोस्तों वसीम की मौत का ये मामला न केवल एक व्यक्ति की जान का सवाल है बल्कि ये हमारे समाज की सामुहिक जिम्मेदारी का भी सवाल है क्या हम सच में एक ऐसे समाज में रहना चाते हैं जहां किसी की जान इतनी सस्ती हो जाए क्या हम यह बरदाश कर सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म या जाती के आधार पर निशाना बना जाए असदुती नुवैसी ने जो सवाल उठाए है वह हमारे लिए सोचने का मौका है हमें इन मुद्नों पर गंबीरता से विचार करना चाहिए और ये सुनिश्चित करना चाहिए कि हमारे समाज में कोई भी व्यक्ति न्याय से वंचित ना रहे तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सकें वसीम को इंसाफ दिलाने के लिए हम सब को मिलकर आवाज उठानी होगी और इसलिए आप इस वीडियो को जतना हो सके उतना शेर जरूर करें धन्यवाद